नमस्कार, मैं हूं शिवी अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं JT news. समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav एक बयान को लेकर फंस गए हैं। चुनाव आयोग को निशाने पर लेते हुए दिए गए बयान पर अब उन्हें नोटिस जारी हो गया है। चुनाव आयोग ने अखिलेश से अपने बयान को लेकर सबूत मांगे हैं। अखिलेश को 10 नवंबर को चुनाव आयोग को इस मामले में जवाब देने को कहा है। अखिलेश ने आयोग पर निशाना साधते हुए सपा के राष्ट्रीय अधिवेशन के दौरान कहा था कि भाजपा के इशारे में यूपी के हर विधानसभा क्षेत्र में बीस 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 हजार यादव और मुस्लिम के नाम के वोटर लिस्ट से हटा दिए गए थे। अखिलेश ने इस पर सपा की हार का बड़ा कारण भी बताया। कुछ मीडिया रिपोर्टों में कहा गया कि akhilesh yadav ने नाम हटाने की जांच की मांग की थी ताकि सच्चाई का पता लग सके। समाजवादी पार्टी के प्रमुख को भेजे गए पत्र के अनुसार चुनाव आयोग ने कहा है कि कानून जाति या धर्म के आधार पर मतदाता सूची प्रदान नहीं करता। ईसीआई प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 में लिखी अन्य बातों के साथ साथ चुनावी पंजीकरण, संशोधन, अंतिम सूची का प्रकाशन शुद्धता के साथ करना सुनिश्चित करता है। जानबूझकर गलत घोषणा सहित अनुचित हस्तक्षेप के लिए दंड और आपराधिक कानूनों का प्रावधान भी है। हालांकि एचटी ने अभी पत्र की प्रति नहीं देखी है। इसमें आगे कहा है कि पार्टी प्रमुख द्वारा लगाए गए आरोप बेहद गंभीर हैं, चुनावों की निष्पक्षता और लोकतंत्र पर प्रभाव डालते हैं। पत्र में मीडिया रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा गया है कि कथित तौर पर दिया गया बयान इस लिहाज से भी ठीक नहीं है कि सबसे बड़े राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री के रूप में चुनावी प्रतिक्रियाओं में शामिल रहे। आयोग ने akhilesh yadav से 10 नवंबर 2022 को इस मामले में विवरण के साथ-साथ सबूत प्रस्तुत करने को कहा है ताकि आवश्यक कार्रवाई भी की जा सके। आयोग ने पत्र में कहा है कि इतनी बड़ी संख्या में अगर नाम हटाए गए हैं तो विधानसभा डेटा प्रस्तुत करें। इसमें विधानसभा क्षेत्रवार संख्या में हटाए गए नामों का विवरण भी दें। वोटर ने किसी प्रतिबंध के बारे में अगर एसएसआर या आम चुनाव की प्रतिक्रिया के दौरान डीडीओ और सीईओ की भी शिकायत की है तो उसका भी ब्यौरा हमें उपलब्ध कराएं। पत्र में यह भी कहा गया है कि किसी भी विधानसभा क्षेत्र में 20,000 लोगों की इतनी बड़ी संख्या वोटरों के नाम से हटाने की कोई शिकायत हमको तो नहीं मिली थी। ना तो कोई शिकायत विधानसभा चुनाव के दौरान सामने आई है और ना ही उसके बाद मिली है। इस तरह का मामला जिला या राज्य स्तर निर्वाचन अधिकारियों के संज्ञान में नहीं लाया गया है। केवल अलीगंज विधानसभा क्षेत्र में समाजवादी पार्टी के एक उम्मीदवार के लगभग 10,000 अल्पसंख्यक व अनुसूचित जाति मतदाताओं की नाम सूची से हटाने के संबंध में शिकायत की गई थी। इसके सीईओ ने इसकी जांच की, लेकिन आरोप भी गलत मिले। akhilesh yadav अपने ही बयान से चुनाव आयोग के चंगुल में फंस चुके हैं। अब उनको इसका जवाब चुनाव आयोग को देना होगा। akhilesh yadav के मुस्लिम और यादव वोटों को हटाने की प्रतिक्रिया पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल JT news के साथ। JT news को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।